Hello students, welcome to gseasytech.com digital classroom. मैं हूं आपका ट्यूटर गोपाल शर्मा और आप देख रहे हो YouTube channel gseasytechprime। इस वीडियो क्लास में आप Contra Voucher के बारे में जानने वाले हैं। Contra Voucher को नॉन अकाउंटिंग वाउचर के नाम से भी पुकारा जाता है क्योंकि इसमें जो भी ट्रांजैक्शन करते हैं उसका फर्क बैलेंस शीट पे नहीं पड़ता। क्यों नहीं पड़ता, चलिए समझते हैं। तो Contra Voucher का इस्तेमाल बैंक और कैश के बीच हुए लेन देन को रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है, जैसे बैंक में नकद जमा करना या नकदी निकालना या अपने ही एक बैंक अकाउंट से अपने ही किसी दूसरे बैंक अकाउंट में अमाउंट को ट्रांसफर करना। इन ट्रांजैक्शन का बैलेंस शीट पे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि पैसा ना तो कहीं बाहर से आता है और ना ही बाहर किसी को जाता है। बस होता क्या है कि पैसा अपने ही बैंक और कैश अकाउंट में इधर से उधर होता रहता है, मतलब अपना जो करंट एसेट्स है उसी में अमाउंट शो होता रहता है। इसके वजह से कभी भी बैलेंस शीट पे इसका फर्क नहीं पड़ता। Contra Voucher में तीन तरह के ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड किया जाता है, Cash Deposit को, Cash Withdraw को और एमाउन्ट ट्रांसफर को। यहाँ पे कुछ सवाल हमने ले रखे हैं। जैसे पहला सवाल है cash deposited rupees twenty five thousand to State Bank of India on first April two thousand twenty one, यानी 21 अप्रैल फर्स्ट को पच्चीस हजार रुपये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में डिपॉजिट किए गए हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं Tally Prime में। तो Tally Prime को हमने ओपन कर लिया है और यहाँ पे हमने वही प्रीवियस कंपनी ओपन की है जिसमें अब तक की हमने सारी एंट्रियां कर रखी हैं। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं और पहली बार आप टैली के वीडियो देख रहे हैं तो आपके लिए मैं बताना चाहूंगा कि ये कंप्लीट सीरीज है और इसके अगर प्रीवियस वीडियो आप देख लें तो इस वीडियो को समझने में आपको ज़्यादा आसानी होगी। तो प्लीज प्रीवियस वीडियो को देख लें, उसके बाद इस वीडियो को फिर से कंटिन्यू करें। अब हमें पहुंचना है Contra Voucher में क्योंकि हमें Contra Voucher की एंट्री करनी है। इसके लिए गेटवे ऑफ टैली में जाएंगे, वाउचर्स में। जब वाउचर्स को आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे Contra Voucher का आपको बटन नजर आने लगेगा। या तो आप F4 दबाएं या तो फिर यहाँ पे Contra Voucher वाले बटन पे क्लिक कर दें तो Contra Voucher आपके सामने खुल के आ जाएगा। अब हम लोग एक बार फिर से क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में पच्चीस हजार डिपॉजिट किया गया है फर्स्ट अप्रैल को। अब फर्स्ट अप्रैल को तो सबसे पहले हमें डेट देखना होगा, तो डेट यहाँ पे शो नहीं हो रहा है तो F2 दबाएंगे और सबसे पहले डेट को सेट करेंगे। यहाँ फर्स्ट अप्रैल हमने लिया और एंटर प्रेस कर दिया। इसके बाद क्रेडिट कौन करेगा, चूंकि अमाउंट हम लोग डिपॉजिट कर रहे हैं तो कैश के पास लेस होना है, तो कैश हमारा क्रेडिट करेगा। तो कैश हमने ले लिया क्रेडिट में कितना, 25,000। तो यहाँ पे मैंने 25,000 लिया। एंटर या टैब बटन दबाएं जिससे आप आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि डेबिट नजर आ रहा है, डीआर नजर आ रहा है, लेकिन अभी हमारा जो कर्सर है वो यहीं पे ब्लिंक कर रहा है। यहाँ पे कई बार स्टूडेंट गलती कर जाते हैं और यहीं पे अगले बैंक या किसी का जो नाम है वो टाइप करने लगते हैं, जिसका वजह से एंट्री गलत हो जाती है। तो ऐसा ना करें। यहाँ पे क्यों कर्सर आके रुकता है अगले ट्रांजैक्शन में भी आप समझ जाएंगे। यहाँ भी आपको क्या करना है, फिर से टैब या एंटर दबा देना है, जिससे आप डेटर के जो ब्लॉक होता है जहां पे आपके डेटर का नाम आएगा वहां आप पहुंच जाएंगे। तो वहां हम पहुंच चुके हैं और यहां पे हमें नजर आ रहा है लिस्ट ऑफ लेजर्स। एक चीज आप और भी गौर किए होंगे कि यहां सिर्फ और सिर्फ बैंक और कैश ग्रुप के लेजर ही शो कर रहे हैं, क्योंकि हमने Contra Voucher ले रखा है और Contra Voucher में दो ही ग्रुप के लेजर्स के बीच में ट्रांजेक्शन हो सकता है, या तो वो कैश ग्रुप का हो या तो फिर बैंक ग्रुप का हो। यहाँ पे अभी हमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अर्थात एसबीआई नजर आ रहा है, तो इसे क्लिक करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं। ऑटोमेटिक यहाँ पे डेबिट में पच्चीस हजार नजर आने लगेगा। फिर एंटर प्रेस करेंगे, इसके बाद यहाँ पे आ जाएगा बैंक एलोकेशन फोर। अब इस सीट में एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे, आ जाएगा डिनोमिनेशंस, मतलब जब अगर आप कैश जमा कर रहे हैं बैंक में तो कैश में कुछ नोट की गिनती तो होगी। अगर आपको लगे कि इसे नहीं रखना है तो आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल हम लोग मान लेते हैं कि पाँच सौ का यहाँ पे पचास नोट हैं, जिससे हमारी पच्चीस हजार की रकम पूरी हो जाती है। अब चलिए यहाँ पे एंटर करते हुए आगे बढ़ेंगे और आपको ये बता देते हैं कि अगर डिनोमिनेशन को ऑफ करना हो तो कैसे करें। जैसे कि हमारे सवाल में कहीं भी ये नहीं बताया गया है कि किस नोट की कितनी गिनती रहेगी। अगर ऐसा रहे और अगर आपको ऑफ करना रहे तो ऑफ करने के लिए आप एफ ट्वेल्व दबाएं या तो कॉन्फ़िगर पे आके क्लिक कर दें। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ एक ऑप्शन होता है कि डिनोमिनेशन को ऑफ कर दिया जाए, तो उसे आपको यहाँ पे सर्च करना है कि कहाँ पे लिखा हुआ है डिनोमिनेशन। तो नीचे आएंगे तो यहाँ बैंक डिटेल में लिखा होगा प्रोवाइड कैश डिनोमिनेशन डिटेल, ये यस किया हुआ है, इस पे क्लिक करें और एन टाइप कर दें। इससे क्या होगा, अब डिनोमिनेशन का जो स्क्रीन था जिसमें रुपयों की गिनती मांगी जाती है वो नहीं पूछेगा। आप अमाउंट टाइप करें और एंट्री को कंप्लीट कर दें। यहाँ पे नरेशन टाइप करना चाहें तो नरेशन टाइप कर दीजिए, कैश डिपॉजिटेड, और एंटर प्रेस करते हुए इस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट कर दीजिए। तो Contra Voucher में आपने एक ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर लिया। अब दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा, यहाँ एक चीज और भी समझ लीजिए कि ये जितने भी क्वेश्चंस वगैरह देखते हैं, जो भी प्रोजेक्ट वगैरह देखते हैं जिनके द्वारा हम वाउचर एंट्री वगैरह करते हैं, तो वो सब के सब आपको gseasytech.com पे मिल जाएंगे। वहां जाएं और वहां से इनको डाउनलोड कर लें और प्रैक्टिस कंटिन्यू रखें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Cash deposited rupees five thousand to State Bank of India and rupees two thousand to Bank of India. एक साथ दो बैंक में हमें Cash Deposit दिखाया जा रहा है। तो चलिए इस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करते हैं पांच हजार एसबीआई में और दो हजार बैंक ऑफ इंडिया में। तो वापस आ जाएंगे Tally Prime में।
चूंकि ये Contra Voucher है तो हमेशा क्रेडिट पहले मांगेगा, तो यहाँ पे क्रेडिट में कैश लेंगे और कैश में अब थोड़ा सा आपको करना होगा काम, और वो काम ये है कि टोटल अमाउंट आपको कैलकुलेट करने होंगे। जैसे यहाँ पे 5000 है और यहाँ पे 2000 है, टोटल कितने हुए 7000। इसका मतलब कैश हमें 7000 चाहिए तभी हम इन बैंक में जाके डिपॉजिट कर पाएंगे। और यहाँ पे आप टैली का जो कैलकुलेटर होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप हो उस जगह पे जहां पे अमाउंट टाइप करना है और आप अल्ट सी दबाएंगे तो आपका कैलकुलेटर खुल जाएगा और यहाँ पे आप अमाउंट टाइप कर दें, जैसे 5000 प्लस 2000, और इसके बाद जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक जो अमाउंट कैलकुलेट हुआ वो यहाँ पे शो होने लगेगा। मतलब कैलकुलेटर तो आप इस्तेमाल करना जानते होंगे और कैलकुलेटर में कैलकुलेट करने के बाद उस अमाउंट को आपको टाइप करना पड़ता होगा, लेकिन अगर आप अमाउंट वाले कॉलम में हो, चाहे क्रेडिट में या डेबिट में कहीं भी हो, लेकिन अगर वहां पे अमाउंट टाइप करना है और वहां अगर आप अल्ट सी दबाते हैं शॉर्टकट और उसके बाद जो भी कैलकुलेशन करते हैं और जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो वो जो कैलकुलेशन के बाद अमाउंट आएगा वो ऑटोमेटिक उस जगह पे शो होने लगेगा। ये भी कैलकुलेटर का एक कमाल का शॉर्टकट है, इसे जरूर याद रखिएगा, क्योंकि अगर आपको काम करना है Tally Prime में तो एक्सपर्ट बनना जरूरी है और अपनी गति को तेज करनी जरूरी है एंट्री के समय में। तो यहाँ पे आ चुका है हमारा अमाउंट, एंटर प्रेस करेंगे। अब यहाँ देखिए डेबिट में एसबीआई आ चुका है, एंटर प्रेस किए, फिर आगे बढ़ें, कितना है एसबीआई में 5000, तो हम यहाँ 5000 लिखेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे, क्योंकि टैली को पता नहीं कि हमें दो बैंक अकाउंट में अमाउंट डिपॉजिट करना है, इसलिए वो एक ही बैंक में टोटल अमाउंट दिखा देता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि उस बैंक अकाउंट में कितना अमाउंट हमें जमा करना है जिसकी एंट्री पहले आप ले रहे हैं। जैसे मैंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिया तो यहाँ पे 5000 लेंगे, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। अब देखिए फिर से डेबिट आ गया। अगर मान लीजिए यहाँ पे किसी दूसरे बैंक का चेक इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो हम सी दबाते हैं और सी आर हो जाता और दूसरे बैंक का अमाउंट ले सकते थे, लेकिन फिलहाल हम लोग डिपॉजिट कैश से ही कर रहे हैं, इसीलिए इसे डेबिट ही रखेंगे, डी ही रखेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। अब यहाँ लिस्ट ऑफ लेजर अकाउंट्स में हमें बैंक ऑफ इंडिया नजर नहीं आ रहा क्योंकि अब तक हमने बनाया ही नहीं है। तो क्रिएट पे क्लिक करना है और सिंपल एंटर प्रेस कर दीजिए, आप आ जाएंगे लेजर क्रिएशन में और यहाँ बना लेते हैं bank account, Bank of India. Enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे, अंडर ग्रुप में रखेंगे बैंक अकाउंट, यहाँ हमने बैंक अकाउंट लिया और एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ गए। ऐसे मैं सेविंग ले रहा हूं, लेकिन जब भी कारोबार किया जाता है और बड़ी कंपनियों के काम किए जाते हैं तो वहां पे हमेशा सीसी अकाउंट का इस्तेमाल किया जाता है, सेविंग अकाउंट का इस्तेमाल नहीं होता है। इस बात का ध्यान रखेंगे। मैंने सेविंग ले रखा है, समझाने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब आप किसी कंपनी में काम कर रहे होंगे, किसी फर्म में काम कर रहे होंगे, तो वहां जो बैंक अकाउंट मिलेगा वो सीसी अकाउंट मिलेगा, ठीक है।
अब यहाँ हमने बैंक ऑफ इंडिया ले लिया, एंटर प्रेस किया, फिर आगे बढ़ते चले गए। अब आप देख सकते हैं कि टोटल अमाउंट जो है हमें डेबिट में नजर आ रहा है 7000 और क्रेडिट में तो 7000 होगा ही, क्योंकि हमें सिर्फ कैश से ही क्रेडिट करवाना था, तो टोटल यहाँ 7000 नजर आ रहा है। तो अगर एक से ज़्यादा बैंक में आपको पैसे डिपॉजिट करने हो तो ये तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एंटर प्रेस करते हुए इसे एक्सेप्ट करेंगे और सेव कर देंगे। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैश विड्रॉ। अब जमा तो हमने बहुत कर लिया, अगर निकालना हो तो क्या करें? तो निकालने के लिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है और इस क्वेश्चन को भी हम लोग सॉल्व करने वाले हैं कि cash withdraw from State Bank of India rupees three thousand on first April. कहाँ से? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से 3000 को हमें विड्रॉ करना है। तो आ जाएंगे कॉन्ट्रा में ही, ये एंट्री भी कॉन्ट्रा में ही होने वाली है। अब क्या है, क्रेडिट में होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, क्योंकि पैसे हमें निकालने हैं तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है वो पैसे हमें देगा, इसलिए state bank of India credit में जाएगा। 3000 यहाँ पे टाइप करना है क्योंकि 3000 हमने विड्रॉ करना है। फिर एंटर प्रेस करेंगे, आगे बढ़ते जाएंगे। अगर चेक नंबर है तो यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा इंस्टॉलमेंट नंबर में। अब यहाँ देखिए, यहाँ चेक डिटेल नहीं दिया गया क्योंकि एक सिंपल क्वेश्चन दिया गया है सिंपल एंट्री के लिए। तो चलिए अपने से कुछ भी डाल देते हैं, जैसे zero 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 one zero one ऐसा मैंने डाल दिया। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़े, डेबिट कौन करेगा, कैश करेगा। यहाँ कैश लेंगे, एंटर प्रेस करते हुए इस एंट्री को सेव कर देंगे। तो हमने विड्रॉ की भी एंट्री कंप्लीट कर ली। अब लास्ट एंट्री जो बचती है वो है फंड ट्रांसफर का, मतलब अपने ही किसी एक बैंक अकाउंट से किसी दूसरे बैंक अकाउंट में या उसी बैंक में एक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में अगर अमाउंट ट्रांसफर करना हो तो इस ट्रांजैक्शन का इस्तेमाल होता है या इस टाइप के ट्रांजैक्शन का इस्तेमाल होता है। यहाँ आप देख सकते हैं कि एसबीआई से 5000 बीओआई में ट्रांसफर करने के लिए कहा जा रहा है। तो चलिए चलते हैं, यहाँ सबसे पहले लेना है हमें एसबीआई, तो गलती हो चुकी है तो यहाँ माउस से क्लिक कर दें तो आप पीछे आ जाएंगे, या तो शिफ्ट टैब दबा सकते हैं तो भी आप पीछे आ जाएंगे। यहाँ पे लेंगे हम लोग स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, कितना ट्रांसफर करना है देख लेते हैं फिर से एक बार, भूल गए 5000, तो 5000 ले लेंगे हम लोग। यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ पे चेक नंबर वगैरह है तो डाल दीजिए, अगर नहीं है एनईएफटी वगैरह हो रहा है तो उसका डिटेल वगैरह है तो वो भी आप यहाँ पे फीड कर सकते हैं। फिलहाल एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे और यहाँ डेबिट के बाद किस में ट्रांसफर कर रहे हैं, तो हम लोग ट्रांसफर कर रहे हैं बैंक ऑफ इंडिया में। तो यहाँ लेंगे bank of India, total amount आ चुका है और एंटर प्रेस करते हुए इसे कर देंगे सेव। तो हमने चारों तरह के एंट्री जो हैं वो कंप्लीट करके आपको दिखा दी। सिंगल अगर आपको अमाउंट डिपॉजिट करना हो तो, मल्टीपल बैंक में डिपॉजिट करना हो तो, अगर विड्रॉ करना हो तो, और अगर फंड ट्रांसफर करना हो तो किस तरह से Contra Voucher में करेंगे, ये अब आप सीख चुके हैं। तो इस वीडियो क्लास में यहीं तक। आगे आने वाले वीडियो क्लासेस के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Bye, thank you.